बच्चो आज हम कक्षा ग्यारवी में केंदी प्यवित्ती की माप के बारे में पढ़ रहे हैं जिसकी अंतर पिछली उसमें हमने समांतर माद्ध व्यक्तिकर्ष्रेणी में बताए था आज जो हम बताएंगे वह जो है खंडिट्ष्रेणी में होगा ये खंडिट च्रेणी में जो है आप देखेंगे कि प्रत्यक्षरिती करशूटर और लगुरिती कर शूटर जैसे हमने प्रत्यक्षरिती करशूटर लगुरिती करशूटर जा़ए हम इसके वह न सफर वह न लिखकेंग न जो है अंगड़िते के माद है एमेज़े मोले गुड़न फनों का योग है आवरितियों का योग है वैसे ही लगू रीती में भी है तो इसको हम इस तरह से इस सूत्र का प्रयोग करेंगे यहाँ पर हम देखेंगे कि यह जो गड़ित दिया हुआ है यह हम प्रत्यक्ष रीती से कर रहे हैं यह हम प्रत्यक्ष रीती से कर रहे हैं इसमें जो हमारा सूत्र क्या था एक्स बराबर सिग्मा एफ एक्स होन सिग्मा एफ तो यह हमारा प्रत्यक्ष रीती का सूत्र है तो सबसे पहले हम देखेंगे कि यहाँ पर जो सिग्मा एफ एक्स दिया हुआ है एक्स किसको मानते है एक्स हम इसको मानते हैं और यह जो है यहाँ पर आप लोग देख रहे हुए कि यह माद्धी के लिए उपर हम डंडी दिया हुआ है लेकिन यहां पर एक्स जो है हम स्मॉल में ले रहे हैं तो उसको ध्यान रखने आप और यह विद्यारतियों की संख्या है इसको हम F से दरसाते हैं यहां पर यहां पर सिग्मा नहीं आएगा F मतलब यह दोनों का हम यहां पर गुणा करेंगी तो यहां पर 65 हम यह 65 हो गया उसी तरह से 66 का हम जब 4 से गुणा करेंगे तो यह हो जाएगा 264 फिर उसी तरह से 5 का गुणा हम 60 से करेंगे तो इस तरह से यह सब का हम आपस में गुणा करते चले जाएंगे तो यह जो है हमारी जो संख्या है वह निकल आएंगे अब जैसे 11 है ग्यार नम्मा 99 आगिया और यहां पर ग्यार चिंग 66 और फिर वह 9 को जब हम प्लस करेंगे तो 7, 59 हो जाएगा इस तरह से यह सारे जो है हम आपस में जब गुणा करेंगे तो यह संख्याएं हमें प्राप्त होगी फिर इन सब को गुणा करने के बाद हम जब देखेंगे तो यह 288 146 यह जो है यह संख्याएं हमें प्राप्त होगे अब इनको हम जब टोटल करेंगे तो इनकी संख्या जो है वह है 50 और इसकी संख्या है 3469 मतलब इसको भी हमने टोटल कर दिया इसको भी हमने टोटल कर दिया अब यह जो हमें प्राप्त हुई है यह सिग्मा एफ प्राप्त हुआ है और यह जो मिला है हमें सिगमा एफ एक्स जब हम कुल में जोड़ते हैं तब हम सिगमा को जोड़ देते हैं यह आपको ध्यान रखना है अब यहां पर हमारा पार जो सूत्र है हम उसमें यह संख्याओं को रखेंगे तो यहां पर 3400 यह 69 है बटे यहा जो आपर नहीं चल रहा है तो अब हम इसको काटिंगे वैच कैसे आएगा 50 कशाव भाग देंगे यहां पर हमको मिल जाएगा 69.18 यह जो है हमारा प्रिट्यक्षरीती का जो है वै आंसर आ गया इसमें प्रिट्यक्षरीति में कुछ नहीं करना है यहां पर हमें क्या करना है है यह संख्याय लिखनी है यह सार्नी दिया हुआ है उसके बाद यह दोनों को हमको यहां पर क्या करना है और उसको हमको टोटल करना है इस तरह से हमें क्या हो जाएगा यह जो आंसर है यह हमें मिल जाएगे पिर नेक्ष्ण में हम देखेंगे लगूरीती में अब लगूरीती में आप लोग देख रहे हैं कि इसमें A है A जो हमने ब्यक्तिकल स्रेणी में भी कल्पित माध्य के रूप में हमने उसको उपयोग किया था यहां पर यह X है और यह F है तो यहां पर जो है अब सबसे पहले हम क्या देखेंगे जो कल्पित माध्य है उसमें हमने यहां पर जो कल्पित माध्य है कल्पित माध इसको हमने 69 माना है जो बीच में 1,2,3,4,5,6,7,8,9 तो 1,2,3,4 यह 5 पी जो संख्या है यह हम एकदम बीच में जो रहता है उसको हम कल्पित माध्य के रूप में लेते हैं यह चीज आपको ज्यान रखनी है कल हमने वेक्तिकर स्याणी में भी जैसा किये था वैसे ही यह संख्या जो है यह भी कम होती चली जाएंगी जैसे अब 69 में 65 को घटा है तो यह हमारा जो कल्पित माध्य वाला है यह Dx कहलाता है तो हम यह बानेंगे तो यह Dx कहलाएगा तो यहाँ पर हम देख रहे हैं 65 में से 69 को घटाएंगे तो यहाँ पर माइनस 4 फिर माइनस 3 फिर माइनस 2 माइनस 1 69 से 69 कटेगा तो यहाँ पर 0 हो जाएगा यहाँ पर फिर प्लस 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 यह इस तरह से बनता हुआ चला जाएगा अब इसके बाद हम क्या करेगे यह जो हमें छोटी संख्या जो मिल गई है अब इसको जो है हम यहाँ पर सिगमा F B X मतलब इस संख्या का गोड़ा जो है इससे हम करेगे तो सबसे पहले है चार एकम 4 चारतिया 12 पादुनी 10 साथ एकम 7 इस तरह से यह संख्या है जो है हमें जाएगे फिर यहाँ पर 10 चारतिया 12 चारतिया 8 इस तरह से यह संख्या है जो है हमें मिलती चली गई है अब इसमें हमने पिछली उसमें भी हमने देखा था कि यह जो है यह संख्या है अलग जुड़ेंगी और यह संख्या है प्लस वाली जो है यह अलग जुड़ेंगी आप प्लस का निसान लगाईए यह नहीं लगाई यह प्लस में ही माने जाते हैं तो सबसे पहले हम यह देखेंगे कि जो यह जो संख्या है यह कितनी आ रही है तो चार दो छे और इस तरह से हम इसको जब टूटल करेंगे यह हो जाएगा 42 42 प्लस में है और माइनस में 33 मतलब यह संख्या है जो है वो अलग अलग हो गए इस तरह से हमारा जो यह संख्या जो है कितना मिल जाएगा जब उसको minus करेंगे तो हमारे पास यह 9 प्राप्त हो जाएगा तो यह sigma fdx है अब उसके बाद हम इसको total किये थे तो हमारा क्या था यह 50 है यह क्या है sigma f है तो आप हम इसके बाद क्या करेंगे इसको जो सूत्र हमने जो लिख कर रखे हुए हैं इसमें यह यहां पर हम देखेंगे कल्फित माद्य हमने 69 माना है और इसके बाद यह जो संख्या में यहां पर मिली है यह यहां पर 9 है और इसके नीचे यहां पर यह 50 है यह हमारी जो क्या है यह जो अंक हमें राप्त हुए हैं वह हैं तो हम इसमें देखेंगे कि जब हम यह इसका इस जीरो पॉइंट बन एट यह आया हमारे पास कि जब आप इसको जोड़ देंगे तो 69.18 यह जो आप जब देखेंगे तो इसमें जो है लगूरीती में भी और इसमें जो यह आंसर जो आया है यह दोनों में ही कैसा है समान है यह चीज हमने वेक्तिगत स्रेणी में भी देखा यह जो है आप जितनी बार करेंगे बार-बार करेंगी तो ही आपको यह समझ में आयेगा और आप भार लबार देखिए तो इसमिन आप ci हमको कैसे करना है पिर आप यह जो दिये हुए हैं यह आपके ग्रहकारे दिये हुए हैं इसमें जो गडित जित्ते दिये हुए हैं यह सबको एक गडित जिस्ते से मैंने बताया एक प्रत्यक्ष और आप प्रत्यक्ष दोनों रीती में बताया है वैसे ही एक गडित को जो है प्रत्यक्ष और आ झाल, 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 झाल